आज हम बात करने वाले हैं संतान प्राप्ति के लिए। विवाह के बाद सभी ग्रस्त दंपति की ये इच्छा होती है, ये अभिलाषा होती है कि उनके यहाँ संतान की प्राप्ति हो, उन्हें सृजन का सौभाग्य प्राप्त हो और संसारिक जीवन में माता-पिता होने का गौरव प्राप्त हो। आचार शास्त्र के रचयिता महाराज मनु ने भी संतान प्राप्ति की इच्छा को तीन नैसर्गिक इच्छाओं में से एक माना है तथा संतान प्राप्ति को पूर्व जन्म के कर्मों का फल भी माना जाता है। निसंतान होना किसी भी दंपति के लिए अपार मानसिक पीड़ा का कारण होता है। ऐसे में व्यक्ति किसी न किसी सहारे को ढूंढने की कोशिश करता है, ईश्वर को ढूंढता है, अनुग्रह करता है, गुरु कृपा की प्राप्ति के लिए इधर-उधर भटकता है। तंत्र मंत्र यंत्र के कई प्रयोग वो इस्तेमाल करने की कोशिश करता है, कई अनुष्ठान, व्रत, उपवास, ये ऐसे सहारे हैं जो मंजिल के करीब आपकी गाड़ी को धकेल तो देते हैं, परंतु मंजिल तक पहुंचना जो है फिर भी कई बार मुश्किल दिखाई देता है। आइए जानते हैं ऐसे कुछ सरल उपायों के बारे में जिससे संतान का सुख आप प्राप्त कर सकते हैं। संतान प्राप्ति के लिए अगर जो दंपति है जहां जिनको संतान की प्राप्ति नहीं हो रही, वो दंपति अगर पूरे नौ दिन माँ का व्रत करते हैं नवरात्रों के समय पर, तो संतान प्राप्ति की शीघ्र इच्छा उनकी पूरी होती है। ऐसे में आप लोगों को कुछ ऐसे उपाय करने चाहिए जहां पर माँ जो है वो आपकी झोली ज़रूर भर दें। नवरात्र के नौ दिन दुर्गा माँ के भक्तों के लिए अपने नौ ग्रहों को शांत करने का अहम मौका होता है। नवरात्र के पांचवें दिन माँ स्कंद माता की पूजा की जाती है। नवदुर्गा का ये पांचवा जो रूप है जिसे स्कंद माता के नाम से जाना जाता है, कार्तिकेय की माता होने के कारण इनको हम स्कंद माता कहते हैं। इस देवी की पूजा करने से जो संतान की प्राप्ति है वो निश्चय रूप से होती है। वात्सल्य की प्रतिमूर्ति माँ स्कंद माता भगवान कार्तिकेय को गोद में लिए हुए होती है और इनका ये रूप ये साफ जाहिर करता है कि ये ममता की देवी अपने भक्तों को अपने बच्चे के समान ही समझती हैं। साथ ही माँ स्कंद माता की पूजा करने से भगवान कार्तिकेय की भी पूजा स्वयं ही हो जाती है। इसलिए जिन लोगों को संतान नहीं हो पा रही हो या जिनको संतान संबंधी कोई समस्या आ रही हो, ऐसे लोगों के लिए इनकी पूजा विशेष शुभ मानी जाती है। जिनकी कुंडली में बृहस्पति कमजोर हो, ऐसे लोगों को भी स्कंद माता की पूजा अवश्य करनी चाहिए। इन नवरात्रों में आप भी स्कंद माता की आराधना जरूर करें। संतान प्राप्ति के लिए व्यक्ति क्या-क्या नहीं करता है, लेकिन फिर भी संतान का सुख भोगने में नाकाम रहता है। अगर आप भी संतान के लिए भटक रहे हैं, थक गए हैं, तो आप यहाँ पर स्कंद माता की आराधना इन नवरात्रों में अवश्य ही करें। और इसके साथ-साथ मैं आपको कई ऐसे उपाय भी बताऊंगी जो आपने नवरात्रों में करने हैं। यहाँ पर पहले उपाय की बात करते हैं। अगर आप नवरात्रों में पीले कपड़े धारण करके, दोनों पति पत्नी अगर पीले कपड़े धारण करते हैं और उसके बाद सभी नवरात्रे, नौ नवरात्रे आप व्रत करते हैं, इस दिन पीली वस्तुओं का दान भी करें। और जैसे कि स्कंद माता को पीला रंग बहुत पसंद है तो केले का दान उस दिन किया जा सकता है। पूरे नौ नवरात्रों में आप केले दान करें और इसके साथ साथ छोटी छोटी कन्याओं को बुलाकर पीली चीज़ें दें। जितना हो सके आप पीली चीज़ें, पीली चूड़ियाँ, पीली चुनरी दे सकते हैं। इस प्रकार से आप नौ के नौ दिन माँ स्कंद माता की आराधना करें, उन्हें याद करें और इसके साथ साथ आप अगर ये भी कर लेते हैं तो और भी अच्छा हो जाएगा। पीला भोजन जितना हो सकता है उतना करें, जैसे मूंग दाल का सेवन करें, कढ़ी खा सकते हैं आप और इसके साथ साथ पीली जो भी चीज़ें हैं, पीला फल खाया जा सकता है, जो भी पीली चीज़ें हैं उन्हें ही आप ग्रहण करें। ऐसा करने से भी माँ स्कंद माता जो हैं वो प्रसन्न होती हैं। और इसके साथ एक और उपाय यहाँ पर आपने करना है, पूरे नौ दिन आप गेहूँ के आटे की लोई बना लें, उसमें भीगी हुई चने की दाल आप रात को भिगोकर रख सकते हैं, चने की दाल, भीगी हुई चने की दाल और थोड़ी सी हल्दी मिलाकर गाय को रोज़ाना खिलाएँ। नौ के नौ नवरात्रों में आप ऐसा भी ज़रूर करें। ऐसा करने से जल्दी ही आपके आंगन में किलकारियाँ गूंजने लगेंगी, आपकी इच्छा ज़रूर पूरी होगी, आपके घर में भी संतान की खुशी आएगी। और इसके साथ साथ तीसरा उपाय आपने करना है कि नौ नवरात्रों में आप जितना हो सके बछड़े वाली गाय की जितनी सेवा कर सकते हैं उतनी करें, आपको जल्दी ही आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य पूरी होगी। बछड़े वाली गाय की सेवा करने से बहुत ही अच्छा फल प्राप्त होता है। ऐसा करने से माँ स्कंद माता भी प्रसन्न होती हैं और बाल गोपाल कृष्ण भी प्रसन्न होते हैं। ऐसा करने से आप लोगों के घर में ज़रूर संतान की खुशखबरी जल्दी ही सुनाई देगी। और आखिरी उपाय जो आपने करना है वो ये है कि मदार का एक वृक्ष होता है, मदार का एक पौधा होता है, उसकी जड़ आप अपने घर पर ले आएँ। इसे पहले नवरात्रि में आप लेकर आएँ, नहा धोकर निर्वित हो जाएँ और उसके बाद जाकर मदार के पौधे की जड़ अपने घर पर लेकर आएँ। इसे कोई भी पति पत्नी, जो दंपत्ति जिसके घर में संतान नहीं हो रही है, वो पत्नी इसे अपनी कमर पर बांध ले। पहले नवरात्रि में ही इसे बांध लेना है और तब तक बांधे रखना है जब तक आपको कंसीव नहीं हो जाता। कंसीव होने के बाद आप इसे उतार सकते हैं। ये मदार का जो पेड़ है किसी भी बंजर भूमि में आसानी से मिल जाता है। इसके फल से गर्म तासीर की कोमल चिकनी रुई निकलती है। मदार का जो पेड़ है वो दो तरह का होता है। श्वेत मदार का तांत्रिक विधियों में कई जगह पर इस्तेमाल होता है। मदार का पेड़ शिव को भी बहुत प्रिय था। कई जगह माना जाता है कि नज़र अगर लगी हो तो मदार के पेड़ की जो जड़ है अगर उसकी माला बनाकर बच्चों को पहना दी जाए तो नज़र नहीं लगती, किसी प्रकार का टोना टोटका नहीं होता, बच्चों पर किसी भी बुरी नज़र का साया नहीं पड़ता। तांत्रिक अभिकर्मों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इस जड़ का बहुत अधिक महत्व माना जाता है। अगर इसे शुभ समय पर लाकर पत्नी अपनी कमर पर बांधती है तो जल्दी ही आपकी जो संतान की प्राप्ति की इच्छा है वो ज़रूर पूरी हो जाती है। तो इस प्रकार से इन छोटे-छोटे उपायों को आप भी कर सकते हैं, आप भी अपना सकते हैं। इन छोटे-छोटे उपायों से अगर आपका और दूसरे लोगों का जनजीवन का कोई अच्छा और भला होता है तो बहुत ही खुशी की बात होगी। ऐसा करने से आपके जीवन में बदलाव आ सकता है, घर में खुशखबरी आ सकती है। छोटे-छोटे उपायों को अपनाने से हमारे पदार्थ तंत्र में जो उपाय हैं उनको करने से कई गुना लाभ लोगों को मिला है और आगे भी मिलता रहेगा। तो आप भी इन्हें अपनाएं। पूजा पाठ करने का भी कोई नुकसान नहीं होता और इन उपायों को अपनाने का भी कोई नुकसान नहीं है, इसलिए इन्हें करके ज़रूर देखें, आप लोगों को ज़रूर लाभ होगा। श्रद्धा और विश्वास के साथ करें और भी फ़ायदा होगा। चलिए इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए आप लोगों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, उन लोगों के साथ जिनके घर में संतान की प्राप्ति की इच्छा के लिए लोग बहुत देर से इंतज़ार कर रहे हैं। आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को अगर आप और देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में नवरात्रि 2019 की प्लेलिस्ट में आप जाके बाकी की वीडियोज़ को भी देख सकते हैं। वहाँ पर नवरात्रों के लिए आपको बहुत सारी जानकारी, बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो आपके लिए हो सकता है लाभदायक हों। आज के लिए इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।